शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। भारत सरकार की ओर से आयुध निर्माण के निगमीकरण के लिए प्रक्रिया आरंभ कर दी गई है, जिसका श्रमिक संगठन ने जोरदार विरोध किया। संगठन ने चेतावनी दी है कि प्रक्रिया को नहीं रोका गया तो आने वाले दिनों में 41 ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियों में कार्यरत बयासी हजार से अधिक कर्मचारी और अधिकारी बेमुदत बंद के लिए बाध्य होंगे। भारतीय प्रतिरक्षा मजदूर संघ एवं भारतीय मजदूर संघ विदर्भ के उपाध्यक्ष श्री राम बटवे ने कहा कि रक्षा मंत्रालय की ओर से रणनीतिक और कार्यान्वयन प्रबंधन परामर्श हेतु सलाहकार चयन के लिए निविदा निकाली गई है। 20 जुलाई को बैठक बुलाई गई है और 8 अगस्त तक निविदाएं आमंत्रित कर उसी दिन निविदा खोली जाएगी। प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाने के लिए 12 माह का समय दिया जाएगा। भारतीय मजदूर संघ all India defence employees federation AIDEF ने इसका कड़ा विरोध दर्ज किया। तत्काल इस निर्णय पर रोक लगाने की मांग की है। बटवे ने कहा कि अगर सरकार प्रक्रिया को नहीं रोकती तो सभी कर्मचारी के समक्ष हड़ताल करना यही एकमात्र रास्ता है। सरकार को इसकी सूचना दे दी गई है। कर्मचारियों का मानना है कि सरकार का उक्त निर्णय देश विरोधी, कामगार विरोधी है। तीन महासंघों के समक्ष हड़ताल में जाने के अलावा कोई भी विकल्प नहीं बचा।
भारत सरकार के रक्षा उत्पादन के उत्पादन विभाग के द्वारा कारपोरेटाइजेशन की प्रक्रिया में एक कदम और आगे उन्होंने बढ़ाया है, जिसका हम लोगों ने विरोध किया है। इस निगमीकरण की प्रक्रिया में भारत सरकार के द्वारा सलाहकारों की नियुक्ति के लिए एक टेंडर निकालने की प्रक्रिया चालू है। इस संदर्भ में उन्होंने 20 जुलाई को एक मीटिंग बुलाई है, जहां पर सलाहकारों को लेकर उनको ब्रीफिंग किया जाएगा और इस ब्रीफिंग करने के बाद में उनको प्रोजेक्ट रिपोर्ट सबमिट करने के लिए एक साल का समय दिया जाएगा। इन बातों को लेकर के आपको सभी को जानकारी होंगी कि पिछले वर्ष हम लोगों ने निगमीकरण को लेकर के हड़ताल की थी, जहां तीनों महासंघों के द्वारा यह कॉल दिया गया था और यह तीनों महासंघों ने जब स्ट्राइक की शुरुआत की तो भारत सरकार के द्वारा 21 आठ 2019 को चर्चा के लिए बुलाया था। चर्चा में रक्षा मंत्रालय के लोग, सीएलसी और कर्मचारियों के प्रतिनिधि, इनमें चर्चा होने के बाद में एक एग्रीमेंट हुआ था, जिसमें उन्होंने सरकार के द्वारा बोला था कि हम एक उच्चाधिकार समिति का वहाँ पर एक आ, आ, गठन करेंगे। मगर उच्चाधिकार समिति गठन करने के बाद में जो बातें हमारे सामने आई, उसने टर्म्स ऑफ रेफरेंस जो उन्होंने बनाए थे उसको लेकर के हमारी असहमति थी और इस असहमति के कारण हम लोगों ने भारत सरकार को, रक्षा मंत्री को पत्र लिखा कि आपके जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस है ये कामगारों के हित में नहीं है और कॉरपोरेटाइजेशन को लेकर के हमारी जो बात है उसको लेकर के हमारी अपनी आपत्ति है और इसको आप वापस लीजिए। सरकार के द्वारा इसके ऊपर में अभी तक कोई निर्णय नहीं लिया गया, किंतु यह जो निगमीकरण का प्रस्ताव में आगे चालना देने के लिए सरकार के द्वारा यह जो प्रक्रिया ई ओ आर और आर एफ पी सलाहकार नियुक्ति को लेकर के उन्होंने टेंडर कॉल किए हैं, उसका हम लोगों ने विरोध दर्शाया है। और 10 तारीख को, 10 जुलाई 2020 को हम लोगों ने अपने तरफ से सरकार के सामने, रक्षा मंत्री के सामने एक हमारे तीनों फेडरेशन के द्वारा B P M S, A I D F और I N D W F तीनों फेडरेशन के द्वारा एक आपत्ति दर्ज की है और उनको ये आगाह किया है कि किसी हालत में ये निगमीकरण की प्रक्रिया को आगे बढ़ा न बढ़ाते हुए इसको वापस लिया जाए। साथ साथ में ये जो सलाहकार नियुक्ति की जो प्रोसेस आपने चलाई है उसको भी आप लोग वापस ले, यह हम लोगों ने उनको कहा है। अगर इस मामले में सरकार के द्वारा अगर कोई पॉजिटिव निर्णय नहीं होता है, सकारात्मक निर्णय नहीं लिया जाता, तो इस देश के अंदर में 41 ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज के अंदर काम करने वाले जो हमारे बयासी हज़ार कर्मचारी है, उनके सामने दोबारा बेबुनियादी हड़ताल को लेकर के जाने के सिवाय किसी प्रकार का कोई दूसरा शस्त्र हमारे पास में नहीं बचेगा। इसलिए हम लोगों ने सरकार से मांग की है कि किसी भी हाल में इस प्रक्रिया को सरकार रोके, रक्षा मंत्री रोके और कॉरपोरेटाइजेशन का जो फैसला है वो वापस ले। जय हिंद।
INBCN news के लिए वाड़ी से सुनील शेट्टी के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।